नमस्कार, आप देख रहे हैं Kisan Tak और मैं हूं आपका दोस्त अंकित शर्मा। आज इस वीडियो में बताएंगे मौसम का हाल, यानी आप जहां रहते हैं वहां पर कैसा रहेगा मौसम का मिजाज। इस वीडियो की मदद से आपको आज पता चल जाएगा आईएमडी का क्या है पूर्वानुमान आपके शहर और आपके प्रदेश को लेकर। इस वीडियो की मदद से हम आपको बताएंगे। जैसा कि आप और हम सभी जानते हैं कि दक्षिण पश्चिम मॉनसून जो है वो अधिकांश भारत के राज्यों से वापसी कर चुका है, लेकिन अब जो मौसम आने वाला है देश में वो आएगा सर्दी का मौसम, और सर्दी लेकर आ रहा है पश्चिमी विक्षोभ। इस नक्शे की मदद से आज हमको बताएंगे उत्तर दक्षिण पूर्व पश्चिम के मौसम का हाल। तो आइए शुरुआत करते हैं। आज ही की अगर बात करें तो आज के मौसम का जो पूर्वानुमान था 11 तारीख का, तो अगर आप देखेंगे आपकी जहां जहां नजर जाएगी तो उत्तर दक्षिण पूर्व पश्चिम की बात करें, सबसे पहले ऊपर की बात करें जम्मू कश्मीर, लद्दाख, उत्तराखंड, हिमाचल, हरियाणा, चंडीगढ़, अधिकांश हिस्से आप देखेंगे तो ग्रीन दर्शा रहे हैं, यानी यहाँ पर मौसम साफ है, मौसम यहाँ पर शुष्क बना हुआ है। लेकिन वहीं अगर हम बात करते हैं पूर्वोत्तर राज्यों की, अगर हम जैसे जैसे जाते रहेंगे तो अगर हम बिहार की बात करें तो यहाँ पर आज बारिश हुई है और यहाँ पर बिजली कड़कने की जो मौसम का पूर्वानुमान था उसके अनुसार बिहार के मौसम में अधिकांश हिस्सों में छुटपुट बारिश देखने को मिली है। वहीं अगर पूर्वोत्तर राज्यों में बात करें, यहाँ पर आप जाते हैं मणिपुर की बात करते हैं, असम मेघालय की बात करते हैं, यहाँ पर कुछ हिस्सों में अगर देखेंगे तो हल्की बारिश देखने को मिली है। तो पूर्वोत्तर राज्यों में अभी भी हल्की बारिश बनी हुई है। तो कहीं ना कहीं जो cyclone ट्रफ बन रहा था, एक ट्रफ बन रहा था, उसके कारण से भी अभी भी पूर्वोत्तर के राज्यों में मौसम बना हुआ है। लेकिन जब दक्षिण की बात करते हैं तो दक्षिण के अधिकांश हिस्सों में जहां जहां आपकी नजर जाएगी वहां पर सिलसिलेवार तरीके से हम आपको बता देते हैं। कोस्टल आंध्र प्रदेश, यहाँ पर हल्की बारिश है, छुटपुट बारिश यहाँ पर अभी भी बनी हुई है। वहीं अगर बात करें रायलसीमा की तो यहाँ भी हल्की बारिश देखने को मिल रही है। वहीं तमिलनाडु पुडुचेरी में अभी भारी बारिश देखने को मिली है। और अगर बात कर लें केरला की तो केरला में भी भारी बारिश है। वहीं अगर कुछ इलाकों में बात करें केरला के तो वहां भी हल्की बारिश भी देखने को मिल रही है। लेकिन जैसे जैसे रायलसीमा से आगे हम बढ़ते जाएंगे, साउथ इंडिया कर्नाटका की बात करें तो यहाँ पे अभी भी भारी बारिश है। और अगर कोस्टल कर्नाटक की बात करें तो यहाँ भी हल्की बारिश देखने को मिल रही है। और जैसे जैसे आपकी नजर जाएगी दक्षिण के अधिकांश हिस्सों में, जैसा कि हमने आपको पहले बताया था, तो यहाँ आज भी भारी बारिश और हल्की बारिश, छुटपुट बारिश देखने को मिल रही है। और अगर आप लक्षद्वीप की बात करते हैं तो यहाँ भी हल्की बारिश बनी हुई है। और जैसे जैसे हम ऊपर चलते जाएंगे कोंकण गोवा में तो यहाँ पर भी हल्की बारिश बनी हुई है। यानी कि अधिकांश हिस्सों से तो मॉनसून की वापसी हो चुकी है, दक्षिण पश्चिम मॉनसून की वापसी हो चुकी है, लेकिन कुछ जो इलाके हैं अभी दक्षिण के राज्य हैं यहाँ पर अभी भी बारिश है। और अगर बिहार की बात करें तो बिहार में आज यहाँ पर थंडरस्टॉर्म और लाइटनिंग की चेतावनी थी, तो यहां पर अभी भी बारिश है। अगर बात कर लेते हैं अगले 12 अक्टूबर की, 12 अक्टूबर का कैसा रहेगा देश में मौसम का मिजाज, क्या रहेगा यहाँ पर मौसम का हाल, कहां आएगी आंधी, कहां आएगा तूफान। तो जो western disturbance यहाँ पर क्रिएट हो रहा था, यानी कि पश्चिम विक्षोभ जो उत्तर हिमालयी क्षेत्र में हमको देखने को मिल रहा था, तो उस कारण से जम्मू कश्मीर, लद्दाख का जो इलाका है, गिलगित का और हिमाचल प्रदेश का इलाका, उत्तराखंड का इलाका, यहाँ पर अधिकांश हिस्सों में आपको छुटपुट बारिश देखने को मिलेगी। और इसका प्रभाव आप देखेंगे तो ईस्ट उत्तर प्रदेश तक पड़ेगा। और आने वाले समय में ये जो इलाके हैं, यानी कि आईएमडी का पूर्वानुमान है आने वाले 12 से 13 अक्टूबर तक जैसे जैसे मौसम जाएगा बीतेगा, और जब उत्तर हिमालयी क्षेत्र में हम देखेंगे कि western disturbance ज्यादा प्रेशर अपना बना रहा है और ज्यादा माहौल बना रहा है, तो ये जो तमाम ऐसे इलाके हैं यहाँ पर आपको हल्की ठंड महसूस होगी। और ऐसा भी हो सकता है, बताया जा रहा है कि आने वाले दिनों में देश के अधिकांश हिस्सों में आप देखेंगे उत्तर मध्य भारत का जो इलाका है वहां पर देखेंगे बारिश देखने को मिलेगी। मॉनसून की वापसी के बाद भी जो western disturbance क्रिएट होगा, जो पश्चिमी विक्षोभ क्रिएट होगा, उसके कारण से देश के तमाम हिस्सों में आने वाले हफ्ते में बारिश का पूर्वानुमान जताया जा रहा है। तो आइए बात कर लेते हैं 11 अक्टूबर की और आपको दिखा दें कि ये जो हाल है कैसा रहेगा मौसम का हाल, हमने आपको बताया था आज 11 अक्टूबर का। तो अब बात कर लेते हैं 12 अक्टूबर की। तो 12 अक्टूबर में ये जो पूर्वोत्तर के इलाके हैं, असम, मेघालय, मणिपुर के जो इलाके हैं, यहाँ पर अभी भी हल्की बारिश का मौसम बना हुआ है। यानी मौसम का पूर्वानुमान है कि आने वाले 48 घंटे के 24 घंटे में अभी पूर्वोत्तर राज्य में बारिश बनी रहेगी। लेकिन अधिकांश हिस्सों में अगर उत्तर, दक्षिण, पूर्व, पश्चिम की बात करें तो मौसम साफ है। पूर्वोत्तर के कुछ राज्यों में बारिश है। तो वहीं अगर आप बात करते हैं दक्षिण के, तो यहाँ के दक्षिण के इलाकों में जहां पर हमने देखा था 24 घंटे पहले भी बारिश बनी हुई थी, तो यहाँ पर अभी भी हल्की और मध्यम बारिश बनी हुई है और यहाँ के अधिकांश हिस्सों में अभी भी भारी बारिश हो रही है। सिलसिलेवार तरीके से अगर हम जान लें तो आप देखेंगे, मैं नक्शे की मदद से आपको दिखाऊं, तमिलनाडु पुडुचेरी में भारी बारिश की चेतावनी है। तमिलनाडु पुडुचेरी के कुछ इलाकों में हल्की बारिश की भी चेतावनी है। वहीं साउथ इंडिया कर्नाटका में थंडरस्टॉर्म लाइटनिंग, यानी कि यहाँ के लोगों को खास ध्यान रखने की आवश्यकता है। दक्षिण के जो लोग हैं उनको ये आवश्यकता है ध्यान रखने की कि यहाँ पर अभी गरज चमक के साथ बादल गरजेंगे तो बिजली गिरने की संभावना है। तो यानी कि आम जनमानस जो किसान है वो इस बात का खास ख्याल रखें जब अपने रोजमर्रा की काम पे निकलें तो बारिश को ध्यान में रखते हुए और लाइटनिंग की जो चेतावनी उसको भी ध्यान में रखें। केरला के अधिकांश हिस्सों में हल्की बारिश देखने को मिल रही है, कहीं छुटपुट बारिश भी देखने को मिल रही है। तो ये जो कोस्टल कर्नाटका का इलाका है यहाँ पर अभी भी हल्की बारिश है, यानी अधिकांश हिस्सों में जो दक्षिण के हिस्से हैं वहां पर अभी भी बारिश बनी हुई है। तो ये जो हमने आपको पूरा दिखाने का प्रयास किया कि कैसा रहेगा मौसम का हाल 12 अक्टूबर को, तो उसमें यही निष्कर्ष निकलता है कि जब western disturbance क्रिएट होगा तो यहाँ पर मौसम बनना शुरू हो गया। और यहाँ पर जो उत्तर हिमालयी क्षेत्र अगर हम आते हैं, बात करते हैं जम्मू कश्मीर, लद्दाख, गिलगित पाकिस्तान और हिमाचल प्रदेश की अगर हम बात करते हैं, उत्तराखंड के कुछ इलाकों की बात करते हैं, तो यहाँ पर अभी भी हल्की बारिश बनी हुई है। और इस कारण से जो मौसम western disturbance क्रिएट हो रहा है, इस कारण से उत्तर मध्य के जो इलाके हैं वहां पर आने वाले दिनों में मौसम और ठंडा होगा। लेकिन अभी भी यहाँ पर ये जो मध्य भारत के इलाके हैं, उत्तर पश्चिम के जो इलाके हैं, यहाँ पर अभी गर्मी का माहौल है। और आप ये ऐसा महसूस भी कर पा रहे होंगे जो लोग रहने वाले हैं उत्तर प्रदेश के रहने वाले हैं, वेस्ट उत्तर प्रदेश के, ईस्ट उत्तर प्रदेश के, हरियाणा, चंडीगढ़, दिल्ली के आसपास के जो लोग रहने वाले हैं, वहीं राजस्थान की अगर हम बात करें तो ये जो इलाके हैं यहाँ पर अभी दिन के समय गर्मी का जो एहसास है वो लोग कर पा रहे हैं। लेकिन आने वाले दिनों में अगर हम बात करते हैं इस हफ्ते को, जैसे जैसे हफ्ता बीतेगा तो यहाँ के मौसम का मिजाज बदलेगा और यहाँ पर बारिश और ठंडक महसूस होगी लोगों को। तो ये तो था मौसम का पूर्वानुमान, हमने आपको बताया। आशा करते हैं आपको ये वीडियो जरूर पसंद आएगी। अगर आप भी खेती किसानी से जुड़ी और मौसम से जुड़ी तमाम खबरें देखना चाहते हैं तो आज ही Kisan Tak चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल नोटिफिकेशन दबा दीजिए, जिससे कि आपको हमारे चैनल की सारी ताजा अपडेट मिलती रहे। अगर आप भी अपने क्षेत्र के, अपने राज्य का मौसम जानना चाहते हैं तो नीचे कमेंट बॉक्स में हमको अपना मैसेज लिखकर भेज दीजिए। धन्यवाद।
अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है तो इसे लाइक ज़रूर करें। अगर चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन भी दबा दें।